हलो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए 7-8 साल की लड़की के लिए हाफ पेंड का वीडियो लाएं इसके लिए इसका टॉप हम आपको पहले ही वीडियो अपलोड कर चुके हैं यह देखिए 4 फोल्डे का प्रा है इसे खुली इस तरफ हमने अपनी तरफ कर ली है और उसके बाद हम यहां माग करेंगे 8.5 इंच पे देख लिए यह लंबाई 17 इंच है इसकी और जो चौड़ाई है वो 13.5 इंच से थोड़ा कम है यह 7-8 साल की लड़की के लिए बहुत ही सही नापक है थोड़ा लूज ही बनेगा अगर आप फिट पहनना चाते तो उसे साथ से रखते हैं हमने 8.5 इंच पे यहां पे माग कर लिया है और इस तरफ से 2 इंच पे माग किया 9.5 इंच का हम यहां पे एक स्कौायर बना लेंगे इस तरह से यह स्कौायर हो गया और यहां पे नीचे की तरफ क्रोच एरिये के लिए एक ऐसा थोड़ा कर दे देंगे फिर नीचे की तरफ से हम 1.5 इंच पे माग करेंगे और फिर दोनों माग को इस तरह से मिला लेंगे इसके टॉप का वीडियो भी आप देख सकते हैं अब हम इसे कट कर लेंगे इस तरह से दोनों ही हिस्सों को कि हमारी कटिंग लगबग पूरी हो गई अभी हम जेव के लिए कपड़ा काटेंगे उससे पहले हम आगे और पीछे के दो दो पल्लों को अलग कर लेंगे थोड़ा सा इस तरह से हमने इड्यद्स किया हि कि आगेए पल्ले लगबग एक इन चाटे होते हैं तो दो हिस टो पल्ले चोटे हो गए दो पल्ले बड़े हो clagem अब उपर से भी हम इसे कट कर देंगे दोनों पल्लों को जिस के लिए हमने एक कपड़ा लिए आप छोटी जेब चाहें तो इस तरह से छोटी जेब रख सकते हैं आप बड़ी चाहें तो बड़ी रख सकते हैं यह आप पे उपर है हम आपको दिखा रहे हैं कि हम आप यहां पर किती बड़ी जेब लगाएंगे और किस तरह से लगाएंग और जो चोड़ाई है वो भी 9 इंच है, यहां से हम कपड़ा यूं कट कर लेंगे, इस तरह से हमारा यह कपड़ा होगया, डबल है यह भी, आपने देखा होगा, यहां कफ देखे हम इसे टाकेंगे, कैसे वो भी देखेगा, इसके लावा हमें कुछ पट्टिया काटनी होगी और जालर काटनी होगी, यहां उपर के लिए हम जालर लगाएंगे, उसके लिए बचे होए कपड़े में से थोड़ा तिर्चा से कपड़ा काटना है, वो इस तरह से है, इसकी जो चोड़ाई हमने ली है, यह हमारी 20 इंच लिए, थोड़े हम प्लेट्स देंगे, इस तरफ से लंबाई 15 इंच है और इस तरफ से 5 इंच है, 15 इंच और 5 इंच वाले लाइन को यूँ तिर्चा मिला के कट कर लिया है, इस तरह से टुकड़ा मारा बन गया है, इस टुकड़े के साथ हम जो जालर लगाने वाले हैं, उसके लिए 4 इंच चोड़ी पट्टिया लिए हम दो पट्टिया लिए हैं, इसको इस तरह से डवल करके फोल करके यूँ प्लेट्स देते हुए इस वाले हिस्से पे यूँ लगाएंगे, हम एक ही जिए लगाएंगे इसमें, जिसना आपके हमने पहचे काटे थे उसना आपके हमने अस्तर भी काट लिये हैं, अब हमें इस इस तरह से सीधा कपड़ा उपर है और नीचे अस्तर है, इसके उपर दूसरा सीधा कपड़ा और उसके उपर अस्तर रखा और हमें ये क्रोच एरिये की सीधी सिलाई देनी है, हमने सीधी सिलाई दे ली तो ये देखिए इस तरह से तरह से यूँ करके आएगा, क्रोच एर दोनों आगे और पीछे के पल्लों को अलग-अलग आपस में जोड़ा है ये इससे भी खोल के दिखाते हैं ये आपका ये हो गया आगे का और जो नीचे रखा है वो पीछे का इस तरह से सिर्फ क्रॉच वाच एरिया जोड़ा है अब आगे के पल्ले पे हम थोड़ा सा डेको के यूँ रखा आप चाहे तो पिनप कर सकते हैं उसके बाद यहां से यहां पर तीन इंच पर यूँ करके माक लगाया और इधर से पांच इंच पर माक लगाया इस तरह से फिर यूँ गोलाई देते हुए दोनों पॉइंट्स को इस तरह से मिला लिया यह हमारी चाहे तो आप इस तरह से भी गोलाई दे सकते हैं ज़्वसी आपकी इकश्या, हम इसे कट कर लेंगे तो इस गोलाई को हम कट कर लेते हैं यह जेब का हमारा असत्र और जेब साथ में है यह याद रखिए जेब का भी सीधा पला उपर की तरफ है और यह भी उपर की तरफ है अब हम यहां रखके यू सीधी सिलाई यहां पर जेब पर दे लेंगे अब इस अस्तर को इस तरह से अंदर की तरफ पलट देंगे हम यू और यहां पर उपर एक टॉप सिलाई दे लेंगे यहां पर जिसरे यह जेब अच्छे से बैट जाएगे अब हम पलट के जो हमारे जेव का अस्टर का बचा हुआ टुकड़ा है उसे इस तरह से उपर फोल्ड कर देंगे यहाँ पर हम सिलाई यूँ करके थोड़ी गोलाई करते हुए यूँ एक गोल सी सिलाई यहाँ से यहाँ तक सिलेंगे जिसे जेव बन जाए अब हम इसके उपर जालर लगाएंगे उसके लिए कपड़ा है उसे इसके उपर एड़ेस्ट करेंगे प्रेट्स देते हुए और यह फ्रिल लगाएंगे जिसे की डेकुरेट हो जाए यह याद रखिएगा कि नीची का कपड़ा जेब से बाद लगेगा यहाँ पे हम पहले जाले जाले हम उसके प्रेट्स देते हुए जोड़ेंगे यह आराम से यह प्रेट्स देना है ज्यादा बड़ी भी नहीं ज्यादा चोटी भी नहीं इस तरह से प्लेट्स देते हुए पूरे को सिलना है जब एक बार यह प्लेट्स दे लेंगे फिर इसके उपर प्रेशर स्टिच भी दे देंगे दाब सिलाई जिससे कि यह प्लेट्स अच्छे से बैठ जाएंगी अभी हम आपको दिखाते हैं कैसा लगेगा यह फाइनली यह इस तरह से पूरे में प्लेट्स देते हुए सिलना है यह याद रखिएगा सीधी तरफ हमें जेब लगानी है अब यहाँ प्रेशर स्टिच देगे तो चलिए इस तरह से फैला के प्रेशर स्टिच भी दे दी जिससे कि यह पूरी प्लेट्स अच्छे से बैठ जाएंग कि बहुत आराम से यह यह देखिए इस तरह का लुकार अब हमने जो यह बना रखिए प्लेट्स इस पर लगाई है इसे यहाँ पर जेब से पहले इस तरह से फिट करेंगे अभी हम इस वाले एंड को इस तरह से फोल्ड करके जेब पर सिल लेंगे पहले हम इसे जेब से थोड़ा पहले रखते हुए पिन लगा देते हैं यहाँ पर इस जगा पर एक पिन लगा ली और फिर प्लेट्स जैसी आपको देनी है उसे साथ से रखते हुए यहाँ पर प्लेट्स देंगे आप अपने मन से जितनी चाहें दे सकते हमने यह साड़े 20 इंच का कपड़ा इसलिए रखा था जिससे हम प्लेट्स दे पाएं थोड़ा बहुत जादा नहीं रखाया था हमने इस तरह से प्लेट्स देते हुए इसे हम पिन से एड़ेस्ट करते जा रहे हैं जिससे कि ये प्लेट्स हमारी बाद में सिलते ताइम फिस लेना आप कच्चा भी कर सकते हैं अब इससे देखे जेब के पहले तक इस तरह से थोड़ा जेब से हलका से निकला हुआ रखता है क्योंकि अब हम यह फोल्ड करना है इ एड़ेस्ट करते जाएंगे यह हो क्या अभी हम दिखाते हैं कैसे यह दिखेगी यह देखिए इस तरह का प्लेट्स हमने एड़ेस्ट कर ली है अब यहां पे सिलाई हम करें सबसे पहले यहां से फोल्ड करते हुए जेब के सिर्फ उपर वाले पल्ले पे सिर्फ उपर वा सिलेंगे और प्लस उपर से भी हम जेब का सिर्फ उपर वाला पल्ला ले लिया है उस पे अपनी फ्रिल को भी फोल्ड करके लगाया और यह इससे को भी फोल्ड करते हुए सिल रहा है अस्तर वाला हिस्सा हमने अलग हट कर दिया है पीछे इस तरह से सिल लिया इसके बाद जिसके गुमा के मुस्तित हो गया हम उपर से भी टॉप्स्टिच दे लेंगे जिसे कि प्लेट भी अच्छे से बैट जाएבה यह वग्यां इस तरह ले अवार है再見 कि क्uh यूँ यह तक गया आगे का पल्ला रेडि अब हम पिंस हमा क्याया जोड़ेंगे यानि साइड्स जो पहचे दोनों आपस में अलग हैं पिछे के seven the यह देखिए यह हो गया अब हम यहां पर साइट जोड़ेंगे हम साइट की दोनों पलनों की स्लाई करेंगे देखिए सबसे नीचे अस्तर है उसके बाद आगे का पला फिर वो जो फ्रिल वाला का हिस्सा था वो है और उसके उपर हमने पीछे वाला हिस्सा रखा है इस तरह स से हम सैन्विच बनाके यानि बीच में फ्रिल वाला हिस्सा और आगे और पीछे जो है वह आगे और पीछे का पल्ला साइट से यूँ सिल लेंगे यहां हमारे थोड़े धागे निकल लें तो हम इंटर लॉक बाद में कर लेंगे इस तरह से एक पल्ला सिल गया और दूसरा पल्ला भी इसी तरह से सिल लेंगे तो हम पहचे को नीचे से भी मोड देंगे यह देखे दूसरी साइट से भी इसमें कोई फ्रिल वाला हिस्सा तो है नहीं बस दोनों आगे और पीछे के पल्ले रखके सिल लिया जेब आएगी यहां पे यह ध्यान रखना है लॉक कर दिय सिल जा fakási r Freeze जाने के बाले यह साइट वाला हिस्सा सिल अजिसाण हुआ है हम पहचे को इस तरह इसे डावल फोड करके हम सिल देंगे जिसकी हमारे पहचे नीचे से भी थे क्योर हो जाएंगे कि यह हैं कि दिश्क लाइग करना है दोनों ही पैचों में हम ऐसे ही मोड़ लेंगे कि टवल फोड कर देंगे तीनचे से पैचों को कि यह सिल गया इस तरह से दोनों पैचों पर हमें करना है और आपको दिखाते है कि इस तरह का दिखेगा यह इस फिर से किया और दोनों पहचों को इस तरह से मिलाते हुए बीच में यूँ सिलाई देनी है यहां से लेकर यहां तक यह सिलाई देंगे तो लगबग पैंट रेडी हो गई है नीचे से सिल लिया है हमने यह देखे इस तरह से दिख रहा है अब हम उपर की तरफ लास्टिक की पट्टी जोड़ेंगे दो पट्टि हमने आपस में जोल लिए है यह वही चार इंच वाली पट्टिया है इसको अब हम यहां रखके एक पट्टी फोल्ड थोड़ा सा एरिया छोड़ते हुए इस तरह रखके हमें पट्टी बनानी है तो हम सबसे पहले सीधा सिल लिएंग एक सिलाई और दे लेंगे जिससे कि यह हमारी लास्टिक पट्टी मोड जाएगी और हम इसमें लास्टिक डाल लेंगे आप चौड़ाई अपने हिसाब से रख सकती है इस पट्टे की क्योंकि लास्टिक आपको कितनी चौड़ी रखनी है यह आप अपने हिसाब से देख लिजेगा यहां से अब हम सीधी शिलाई देंगे उसके बार लास्टिक डाल लेंगे चाहें तो उपर से बीच में भी एक स्लाइड देंगी क्योंकि हम दो पत्ली लास्टिक डालने वाले है इस देंगा यह लोक आने वाला है और देखिए यह हमारे पैंट का फाइनल लु तो उसे दबा के बेल आइकन जरूर प्रेस किजिएगा टैंक यू